दोस्तों, सपनों का मतलब व्यक्ति की व्यक्तिगत भावनाओं, मानसिक स्थिति और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि पर निर्भर करता है और यह आमतौर पर विभिन्न संदर्भों में अलग अलग हो सकता है। आमतौर पर घोंघे को सांपों के साथ जोड़कर दिखाया जाता है, जिन्हें भारतीय संस्कृति में आस्था और शक्ति का प्रतीक माना जाता है। इस प्रकार के सपने का मतलब हो सकता है कि आपके जीवन में शांति और सकारात्मकता का समय आया है और आप अपनी मानसिकता को सांत्वना और शांति की दिशा में देख रहे हैं। कभी-कभी घोंघों के दर्शन भाग्यपूर्ण या चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों के संकेत हो सकते हैं। यदि आपके जीवन में कोई मुश्किल हो रही है या आपको विशेष चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है तो ऐसे सपने आ सकते हैं। दोस्तों, घोंघा धीमी गति के साथ साथ स्थायी प्रगति का प्रतीक है। इसका मतलब यह हो सकता है कि आप भले ही अपने लक्ष्यों की ओर बढ़ रहे हैं, लेकिन इतनी तेजी से नहीं बढ़ रहे हैं जितनी आप चाहते हो, और इससे आपको ऐसा महसूस हो रहा है जैसे आप फंस गए हैं। घोंघे को लेकर सपनों के बहुत सारे अलग अलग अर्थ हैं, तो आइए जानते हैं कि उन सपनों के पीछे क्या मतलब छुपा है। पहला, घोंघा इकट्ठा करने का सपना देखना। घोंघा स्थायी प्रगति को दर्शाता है। यदि सपने में आपने बड़ी मात्रा में घोंघे एकत्र किए हैं तो इसका मतलब यह हो सकता है कि आपके जीवन में एक ही समय में बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं। यदि आप अपने लक्ष्यों को प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको उन चीज़ों को प्राथमिकता देनी होगी जो सबसे महत्वपूर्ण है। अगला, घोंघा को मारने का सपना देखना। घोंघे बहुत धीमे और स्थिर जीव होते हैं। घोंघा को मारने का सपना आपके जीवन के बारे में कुछ करने की इच्छा को दर्शाता है, जैसे कि चीज़ों को तेज़ी से पूरा करने के लिए या अपने लक्ष्यों की ओर एक बड़ा कदम उठाने के लिए आपकी इच्छा। आप समग्र रूप से अपने जीवन में और गति लाना चाहते हैं और कम समय में अधिक करने में सक्षम होना चाहते हैं। अगला है, घोंघे की खेती करने का सपना देखना। घोंघे के प्रजनन के बारे में सपने के कई अलग अलग अर्थ होते हैं।
सबसे आम व्याख्या यह है कि आप अपने जीवन में एक ऐसी स्थिति से निपट रहे हैं जहां आपको लगता है कि आप पीछे छूट रहे हैं। आपको ऐसा लग सकता है कि दुनिया आपकी तुलना में तेजी से आगे बढ़ रही है या आप अपने समकक्ष व्यक्तियों के साथ तालमेल नहीं बिठा पा रहे हैं। यह सपना बच्चे पैदा करने या परिवार बढ़ाने की इच्छा को भी दर्शाता है। घोंघे जल्दी से प्रजनन करने के लिए जाने जाते हैं, इसलिए उन्हें प्रजनन कराने का सपना देखने से यह पता चलता है कि आप जल्द से जल्द माता-पिता बनना चाहते हैं। अगला है, बिना कवच वाला घोंघा का सपना देखना। घोंघे के लिए कवच एक सुरक्षा परत है। यदि आप बिना कवच वाले घोंघे का सपना देखते हैं तो यह संकेत दे सकता है कि आप किसी तरह के खतरे में हों या असुरक्षित महसूस कर रहे हैं। यह इस बात का भी संकेत हो सकता है कि कोई व्यक्ति किसी तरह से आपका फायदा उठाने की कोशिश कर रहा है और आपके आसपास कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जिस पर आप मदद और समर्थन के लिए भरोसा कर सकें। अगला है, घोंघे पर पैर रख देने का सपना देखना। यदि आपने गलती से घोंघे पर पैर रख दिया है तो इसका मतलब यह हो सकता है कि आपने जो कुछ किया है उसके लिए आप दोषी महसूस करते हैं या फिर आप अपने रिश्ते को लेकर असुरक्षित महसूस करते हैं या आपको इस बात का डर है कि कोई आपको चोट पहुंचा सकता है। यदि आपने सपने में जानबूझकर घोंघे पर पैर रखा है तो व्याख्या पूरी तरह से अलग है। यह सपना संकेत कर सकता है कि आपको इस बात की कोई परवाह नहीं है कि आप अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने और इच्छा पूरी करने की दिशा में आगे बढ़ते समय अपने रास्ते पर किसे चोट पहुंचाते हैं या कष्ट देते हैं। अगला, एक विशाल घोंघा का सपना देखना। यह सपना इस बात का संकेत देता है कि आप में चुनौतियों और बाधाओं को आसानी से पार करने की क्षमता है। आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो चीज़ों को करने की क्षमता रखते हैं। आप अपने दृढ़ संकल्प के कारण जो चाहते हैं उसे प्राप्त करने में सक्षम होते हैं और यह आपके जीवन में देखा जा सकता है क्योंकि आप अपने आसपास के लोगों को सहज और सुरक्षित महसूस कराते हैं। अगला है, अपने हाथ में एक घोंघा पकड़ने का सपना देखना।
अपने हाथ में एक घोंघा पकड़ने का सपना जीवन की धीमी रफ्तार का प्रतीक है, लेकिन सपना यह भी दर्शाता है कि अभी भी आपके लिए आशा है। आप अपनी जिम्मेदारियों से अभिभूत महसूस कर सकते हैं, लेकिन समय और धैर्य के साथ आप वह सब कुछ करने में सफल होंगे जो आपको करने की ज़रूरत है। यदि आप सपने में घोंघे को अपनी बांह पर रेंगते हुए देखते हैं तो यह इस बात की ओर इशारा करता है कि पिछले कुछ हफ्तों से आपके व्यक्तिगत प्रयास सफल नहीं हो पाए हैं। अगला, हर जगह ढेर सारे घोंघे का सपना देखना। इस तरह एक सपने में घोंघे किसी ऐसी चीज को दर्शाते हैं जो आपके जीवन में आलसी, धीमी और अनुत्पादक है। हो सकता है कि बहुत अधिक मेहनत करने के बावजूद आपको अपेक्षित या इच्छित परिणाम प्राप्त नहीं हो सकते हैं। हो सकता है कि आप किसी ऐसी परियोजना पर काम कर रहे हों जो आगे नहीं बढ़ रही हैं, या हो सकता है कि आप उन चीज़ों को करना जारी रखने की कोशिश कर रहे हों जिन्हें आप करना ही नहीं चाहते हो। यह सपना इस बात का भी संकेत हो सकता है कि आपका जीवन बाधाओं और समस्याओं से भरा हुआ है जो आपको धीमा बना रहा है और जीवन में आगे बढ़ना कठिन बना रहा है। अगला, अपने खोल में छिपे हुए घोंघे का सपना देखना। यह सपना आपके जीवन में किसी चीज से पीछे हटने की आवश्यकता का प्रतीक है या किसी चीज का प्रतीक है जिसे धीमा करने की आवश्यकता है। आपको किसी व्यक्ति से या किसी चीज से खतरा भी महसूस हो सकता है, इसलिए चोट लगने से बचने के लिए आप अपने आप में ही पीछे हट रहे हैं। यदि आप एक ऐसे घोंघे को पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं और जब आप पास आ जाते हैं तो यह अपने खोल में घुस जाता है, तो इसका मतलब यह हो सकता है कि आप कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन बाधाओं या प्रतिरोध के कारण यह असंभव है। अगला, अपने घर में घोंघे होने का सपना देखना। घोंघे को अक्सर कीट के रूप में देखा जाता है क्योंकि वे पौधों को खाते हैं और पीछे चिपचिपा पदार्थ के निशान छोड़ते हैं। यदि आप अपने घर में आंगन में घोंघे देखते हैं तो इसका मतलब यह हो सकता है कि आपके घर में वातावरण में कोई समस्या है जिस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। यदि सपने में आप उन्हें अपने घर या बगीचे के चारों ओर रेंगते हुए देखते हैं और उन्हें रोकने में सक्षम नहीं हो पाते हैं तो शायद आप कुछ विनाशकारी या तेज़ी से फैलने वाला चीज़ से निपट रहे होंगे। यदि आप सपने में घोंघे को अपने बिस्तर पर रेंगते हुए देखते हैं तो इसका मतलब यह है कि आपको किसी तरह से फंसने या कैद होने का डर है। अगला, अपने पूरे शरीर पर घोंघे रेंगने का सपना देखना। यदि घोंघा आपकी त्वचा पर रेंग रहा है तो इसका मतलब यह हो सकता है कि कोई आपको नियंत्रित करने की कोशिश कर रहा है या कोई ऐसा निर्णय लेने के लिए आप पर दबाव डाल रहा है जो आप नहीं लेना चाहते हैं। यदि आपके पूरे शरीर में बहुत सारे घोंघे रेंग रहे हैं तो यह इस बात का संकेत दे सकता है कि आपके जीवन में ऐसे कई विचलित करने वाली कारक हैं जो इस बात को प्रभावित कर रहे हैं कि आप अपने लक्ष्यों को कितनी अच्छी तरह या जल्दी प्राप्त कर सकते हैं। अगला, घोंघा को पकाने का सपना देखना। घोंघे को पकाने का सपना देखना यह बताता है कि आपको अपने जीवन में कई बाधाओं को दूर करना होगा। आप अपने आप को एक बुरी स्थिति में पाएँगे और इससे बाहर निकलने के लिए आपको अपने स्वयं संसाधनों पर निर्भर रहने की आवश्यकता होगी। यदि आप अन्य लोगों के साथ घोंघे पका रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि आप अकेले अपनी समस्याओं का सामना नहीं कर रहे होंगे। मुश्किल समय में आपकी मदद करने और आपका समर्थन करने के लिए हमेशा आपके करीब कोई ना कोई होगा। किसी को घोंघे परोसने का सपना देखना। यदि आप किसी को घोंघा परोसने का सपना देखते हैं तो इसका मतलब यह है कि आपको अपने आसपास के लोगों की अधिक मदद करनी चाहिए। सपना आपको यह बता रहा है कि आपको कम स्वार्थी होने की ज़रूरत है, न कि केवल खुद पर ध्यान केंद्रित करने की। अगर आप शादीशुदा हैं और आपको ऐसा लगता है कि आपके और आपके साथी के बीच कोई प्यार नहीं है तो इस तरह का सपना आना बहुत ही आम बात है। अगला है, सपने में किसी को आपको घोंघा परोसते देखना। इस सपने की तीन अलग अलग व्याख्याएँ हैं और वे सब इन सवालों पर निर्भर करते हैं।
क्या आपने पहले कभी घोंघे खाए हैं? और यदि आपने खाया है तो क्या आपको पसंद है या नहीं? यदि आपने पहले कभी घोंघे खाए हैं और आपको उसका स्वाद पसंद आया है तो सपने में किसी को आपको घोंघा परोसते देखना इस बात का संकेत है कि आपका जीवन बेहतर होने वाला है। आपको धैर्य रखने और सही समय का इंतजार करने की ज़रूरत है। यदि आपने उन्हें पहले चखा है लेकिन आपको उसका स्वाद पसंद नहीं आया तो इसका मतलब यह है कि आपके जीवन में कोई है जिसकी उपस्थिति आपको परेशान कर रही है। यह व्यक्ति आपके व्यक्तिगत स्थान में दखल दे सकता है या हो सकता है कि वह आपको ऐसी चीज़ों में सलाह दे रहा हो जो आपने कभी मांगी नहीं थी और यह आपको परेशान कर सकती हैं। यदि आपने पहले कभी घोंघे का स्वाद नहीं चखा है तो यह सपना इस बात का संकेत है कि आपको जीवन में कुछ नया करने की कोशिश करने का अवसर प्राप्त होगा। अगला, घोंघा खाने का सपना देखना। सपने में घोंघे को खाते हुए देखना इस बात का संकेत है कि आप बहुत सफल होने वाले हैं। घोंघा धैर्य का प्रतीक है, इसलिए सपना यह बताता है कि यदि आप धैर्य बनाए रखेंगे तो आपको सौभाग्य रूपी पुरस्कार मिलेगा। घोंघे खाने का मतलब यह भी हो सकता है कि आप में प्रेम संबंधों के लिए भरपूर ऊर्जा और शक्ति मौजूद होगी। अन्य लोगों को घोंघा खाते हुए सपने में देखना यह संकेत दे सकता है कि आपकी वर्तमान स्थिति उतनी खराब नहीं है जितनी आप सोचते हैं। यह सपना इस बात का संकेत है कि आपको अपनी योजनाओं को लेकर हार नहीं मानना चाहिए और जब तक आप सफल नहीं हो जाते तब तक प्रयास करते रहना चाहिए। अगला, घोंघा खरीदने का सपना देखना। यदि आप घोंघे खरीदने का सपना देखते हैं तो यह इस बात का संकेत है कि आपको कोई भी खरीदारी करने में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। आपको अपने पैसों के मामले में सावधान रहना चाहिए और कभी भी अपनी क्षमता से अधिक खर्च नहीं करना चाहिए। यदि आप घोंघे बेचने का सपना देखते हैं तो यह इस बात का संकेत है कि आपको अपनी रफ्तार कम करने की आवश्यकता है। हो सकता है कि आप बहुत अधिक काम कर रहे हों और अपने आप को विश्राम करने के लिए, खुद की देखभाल के लिए पर्याप्त समय नहीं दे पा रहे हों।
लास्ट, एक मरे हुए घोंघे को सपना में देखना। मरे हुए घोंघा का सपना देखने का मतलब यह हो सकता है कि आप अपने जीवन की उतनी सराहना नहीं कर रहे हैं जितनी आपको करनी चाहिए। आप परिवार या दोस्तों को पर्याप्त महत्व देने के बजाय भौतिक संपत्ति पर बहुत अधिक महत्व दे रहे होंगे। इस सपने का मतलब यह भी हो सकता है कि आप अपने जीवन की प्रगति से संतुष्ट नहीं हैं या आपको ऐसा लगता है कि आप आगे नहीं बढ़ रहे हैं, या फिर आप जीवन में जो सुधार कर रहे हैं वह बहुत छोटे हैं और बिल्कुल भी प्रभावशाली नहीं हैं। दोस्तों, घोंघे के सपनों के बारे में ये जानकारी आपको कैसी लगी, कृपया हमें कमेंट करके बताएं तथा वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद।